हेलो फैमिली, कैसे हैं आप सभी? तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आ चुकी हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी की recipe. आपने खाई होगी बहुत ही मसाले वाली सब्ज़ी, लेकिन आज वही सब्ज़ी मैं लेके आई हूँ बगैर मसाले के। और आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी कितनी खिली खिली बनी हुई है। कोई बोल सकता है मैंने इसमें मसाले का इस्तेमाल नहीं किया है। तो आइए फ्रेंड्स, इसका प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाल लिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। मैंने इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर लिया है। अगर आप चाहें तो इसमें और भी रिफाइंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमारा रिफाइंड हो चुका है गरम। आप इसमें चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ रिफाइंड कुछ घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने इसमें जीरा डाल लिया है, आप देख सकते हैं। और जीरे को हम अच्छी तरह से चटकने देंगे। उसके बाद जो है हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए जीरा हमारा जो धीरे धीरे चटकने लगा है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ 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 Subscribe ज़रूर करें और मुझे अपने प्यारे प्यारे कमेंट करना ना भूलें। तो इसी के साथ मैंने इसमें काली मिर्च का इस्तेमाल कर लिया है, क्योंकि काली मिर्च हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालें। और मैंने इसमें जो लंबे लंबे प्याज को काट के डाल लिया है और इसके साथ मैं इसे मिक्स कर देती हूँ और ढक्कन लगा के रख देती हूँ ताकि हमारी सब्ज़ी है वो जल्दी से झटपट बन के तैयार हो जाए। ये देख सकते हैं आप, मैंने प्याज को ढक्कन लगा के रख दिया है और मैंने इसको जो है लगभग तीन चार मिनट के लिए रख दिया है ढक के। ये देख सकते हैं आप। इसी के साथ अब हमारे प्याज की जो है थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है। मैंने ज़्यादा कलर चेंज नहीं करूँगी मैं इसका, बिल्कुल हल्का हल्का सा जो मैंने इसका कलर चेंज किया है, आप देख सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक बड़ा लाल टमाटर जो है मैंने इसमें काट दिया है और इसमें मैंने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। और मैंने डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, देख सकते हैं आप। मैंने एक चम्मच जो है हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर लिया है इसमें। मैंने नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, नमक भी मैंने इसमें डाल दिया है, ये देख सकते हैं आप। थोड़ा सा मैंने इसमें जो है गरम मसाले का इस्तेमाल कर लिया है चुटकी भर। और मैंने फ्रेंड्स इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आपको, आप लाल मिर्च नहीं खाते तो आप इसे हटा सकते हैं। और मैंने इसमें कोई लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसमें लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया था बगैर मसाले की बनाने वाली मैं ये सब्ज़ी। और तब तक हमारी जो है, हमारे प्याज टमाटर हैं जो वो अच्छी तरह से रिफाइंड रिलीज़ नहीं करते, तब तक हम इसे ऐसे ही ढक के रखेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा जो रिफाइंड है वो बिल्कुल अलग हो चुका है। हमारे टमाटर वो अच्छी तरह से पक चुके हैं। आप हम इसे थोड़ा सा मैश कर देते हैं। आप चाहें तो किसी मैशर से कर सकते हैं, लेकिन मैं चम्मच से ही करने वाली फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं हमारे जो प्याज का टमाटर कलर कितना अच्छा आया, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स।
आप इसे चला चला कर ऐसे थोड़ा सा पीस लें चम्मच की मदद से और थोड़ा सा इसे एक दो मिनट के लिए और भून लें। ये देखिए हमारा रिफाइंड बिल्कुल ही अलग हो चुका है। थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है एक दो चम्मच के करीब पानी, ताकि जो हमारा मसाला है टमाटर का वो जल ना जाए। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ थोड़ी सी चला के इसे सब्ज़ी डालने वाली हूँ मैं। और फ्रेंड्स, आपको हमारी recipe कैसी लगती है ज़रूर हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। अगर आपको अच्छी लगती है तो अच्छी बताएँ और बुरी लगती है तो वो भी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। हम अपने video में और ज़्यादा सुधार ज़रूर करेंगे फ्रेंड्स। इसी के साथ मैंने गोभी का इस गोभी को इसमें डाल लिया। मैंने बड़े बड़े जो है आलू का और गोभी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसमें छोटे जो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें थोड़ा सा गर्म मसाले का इस्तेमाल किया है। मैंने जैसे कि आपको बताया था एक चम्मच के करीब। मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं इसमें ज़्यादा मसाले का इस्तेमाल नहीं करने वाली, बगैर मसाले का अब जो मैं आपको ये सब्ज़ी बना के दिखाऊंगी आज आपको। ये देखिए मैंने सारी सब्ज़ी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है। और पकने के बाद आप इसका कलर देखेंगे तो वाह भाई वाह, कोई नहीं बोलेगा फ्रेंड्स इसे मैंने जो है बगैर मसाले के इतना लजीज बनाया है। और ये ऐसे जो है मैश नहीं होगी हमारी सब्ज़ी, बिल्कुल खिली खिली जो हमारी जो है टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार होगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा धुआं हो गया है, ये देखिए। और अब आप हमारी सब्ज़ी का जो है कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको चला के दिखाती हूँ इस सब्ज़ी का कलर। ये देखिए हमारी सब्ज़ी जो वो हो चुकी है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल और करूँगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा पानी इसमें कम लग रहा है कि हमारी सब्ज़ी थोड़ी सी लग रही है। अगर आपको ऐसा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा एक दो चम्मच इस्तेमाल और कर सकते हैं। मैंने इसमें तीन चार चम्मच के करीब पानी और डाल दिया ताकि हमारी सब्ज़ी जो है लगे ना। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे सब्ज़ी का कलर और कितनी खिली खिली अच्छी सब्ज़ी बनके तैयार हुई हमारी। और फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसे ही video और चाहिए तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और किस किस चीज़ की video चाहिए वो भी बिल्कुल कमेंट कर कर मुझे बताएं, हमें भूले ना। ये देखिए आप हमारी सब्ज़ी का टेक्सचर, कलर और देख सकते हैं कितनी टेस्टी बन के तैयार हुई है। तो अगर आपको ऐसी video देखनी है तो हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe करें। तो बाय बाय फ्रेंड्स।